हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट एंड दोस्त मनोहर सैनी आपके सामने India's number one current affairs channel study point nine पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तो देखिए, आज है 13 july 2023 और 13 july 2023 से जितने भी current affairs के क्वेश्चन बनते हैं एग्जाम की दृष्टि से, वो लेके आपके सामने हाजिर हूं। और अब हम current affairs के साथ साथ static gk का भी धुआं धुआं करने जा रहे हैं। तो देखिए साथियों, जल्दी से जल्दी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो भी सब्सक्राइब कर लीजिए और जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए। और इनकी पीडीएफ पाने और साथ ही साथ इनकी क्विज पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल जो daily current affairs study point nine है उसको ज्वाइन कर लीजिए। तो आज का सुविचार क्या है, तो देखिए, ये कभी मत सोचिए कि कौन आपसे बेहतर या ख़राब कर रहा है। ये कभी मत सोचिए कौन आपसे बेहतर या ख़राब कर रहा है। एकमात्र सवाल तो ये है कि क्या आप अपना सर्वश्रेष्ठ कर रहे हैं? बताइए, क्या आप अपना सर्वश्रेष्ठ कर रहे हैं? तो मैं अपना सर्वश्रेष्ठ कर रहा हूँ। अब आप अपना अंदर गहन अध्ययन कीजिए कि आप अपना सर्वश्रेष्ठ दे रहे हैं या नहीं दे रहे हैं। यदि आप अपना सर्वश्रेष्ठ दे रहे हैं तो निश्चित ही आप कामयाबी के बहुत नज़दीक हो, तो जल्द ही आपको कामयाबी हासिल हो जाएगी। तो अब चलते हैं आज के जो सेशन हम लेके आए हैं current affairs का उसके ऊपर। तो उससे पहले हम बता देना चाहते हैं कि एक बार नहीं, हम तीन तीन चार चार बार रिवीजन करवाते हैं। तो देखिए साथियों, पहले हम क्या करते हैं, आज का करंट जैसे ये क्वेश्चन दिए हुए हैं तो ये करवाते हैं पहले, और उसके बाद जो कल का सेशन था उसका वन लाइनर फॉर्मेट के अंदर इस प्रकार से हम क्वेश्चन लेके आते हैं। तीसरी बात, आपको वापस क्वेश्चन ऑफ द डे के रूप में देते हैं और क्वेश्चन ऑफ द डे का और दूसरे दिन हम उसका आंसर भी देते हैं। तो चलते हैं कल का क्वेश्चन ऑफ द डे के ऊपर, आज के आंसर के ऊपर। तो बताइए आपने, मैं आशा करता हूं कमेंट बॉक्स के अंदर आपने इसका आंसर दिया होगा। तो इसका आंसर क्या रहने वाला है, जल्दी से जल्दी देखिए। क्वेश्चन क्या है कि केंद्र सरकार, कौन सी सरकार, केंद्र सरकार ने राष्ट्रीय हरित अधिकरण जो एनजीटी है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा, बताइए जल्दी से जल्दी, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा सेव कुमार सिंह। क्या हो जाएगा? सेव कुमार सिंह इसका सही आंसर हो जाएगा। अब मैं आपको बता देना चाहता हूं कि हमारे इस चैनल स्टडी पॉइंट नाइन के ऊपर रेणु मैम लेके आ रहे हैं टॉप थर्टी क्वेश्चन, जिसका अब कोई भी एग्जाम हो, चाहे कोई भी प्रतियोगी परीक्षा हो, उसके लिए ये साइंस की सेशन धुआं धुआं करने वाला है। तो डेली तेईस तीस क्वेश्चन महीने के कितने हो गए दोस्तों? दस दिन के हो गए तीन सौ, महीने के नौ सौ क्वेश्चन। अब बताइए आप बारह महीने का कितना हो जाएंगे?
तो इस प्रकार से हम लेके आ रहे हैं और आज इसका धुआं धुआं होने वाला है। साथ ही हमारे त्रिलोक जी सर, जिन्होंने राजस्थान current affairs के लिए वीकली रिवीजन शुरू किया है और वीकली रिवीजन जनवरी माह से शुरू किया है, क्योंकि बच्चों पिछले जो दिनों के क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसके अंदर एक जनवरी से आठ जनवरी से तक शुरू किया है और इस प्रकार साप्ताहिक रिवीजन एक महीने के अंदर चार सप्ताह होते हैं और चार क्लास आपके सामने पेश की जाएगी त्रिलोक जी सर के द्वारा और ट्रिक के माध्यम से बताया जाएगा कि current affairs कैसे याद किया जाता है। अब चलते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन के ऊपर और जल्दी से जल्दी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और कमेंट बॉक्स के अंदर बता दीजिए कि ये सेशन कैसा लग रहा है और वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। विशेष प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया? तो किसे किया गया है? हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को ये अवार्ड मिला है, लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023। अब बता देना चाहता हूँ कि नरेंद्र मोदी जी को कौन-कौन से देश से अवार्ड मिल चुके हैं। तो देखिए साथियों, नरेंद्र मोदी जी को पहली बात फिजी का सर्वोच्च सम्मान नरेंद्र मोदी जी को मिल चुका है, जापान का सर्वोच्च सम्मान, पापुआ न्यू गिनी का सर्वोच्च सम्मान और साथ ही साथ मिस्र का सर्वोच्च सम्मान। इस प्रकार से कुल तेरह राष्ट्रों ने अपना सर्वोच्च सम्मान नरेंद्र मोदी जी को प्रदान किए हैं। बात करें ऑप्शन की तो देखिए नरेंद्र जो द्रौपदी मुर्मू है उनको कौन सा अवार्ड दिया गया? तो उन्होंने सूरीनाम भी हाल में गए थे तो वहाँ का सर्वोच्च सम्मान लेके आए, वहाँ का सर्वोच्च सम्मान दिया गया द्रौपदी मुर्मू जी को। बात करें योगी आदित्यनाथ की तो ये यूपी के सीएम हैं और इनको दिया गया भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अवार्ड। कौन सा दिया गया? भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अवार्ड दिया गया। रतन टाटा जी की बात करें तो जो वैभव पुरस्कार है असम के द्वारा दिया जाता है, 2022 का वैभव सम्मान किसे दिया गया? तो ये दिया गया है रतन टाटा जी को। और साथ ही साथ जो ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च सम्मान है, बिजनेस के तौर पे ऑस्ट्रेलिया का जो सर्वोच्च सम्मान है वो किसे दिया गया है? रतन टाटा जी को दिया गया है। अब देखते हैं इसकी थोड़ी सी डिटेल्स। तो देखिए वर्ष 2023 के प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को दिया गया। और पुणे में जब एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी उसके अंदर तिलक मेमोरियल ट्रस्ट के अध्यक्ष डॉक्टर दीपक तिलक और रोहित तिलक ने इसका आधिकारिक घोषणा की है। और ये अवार्ड 1 जनवरी 2023 को लोकमान्य तिलक की 103वीं पुण्यतिथि पर ये तिलक स्मारक जो मंदिर ट्रस्ट है हिंद स्वराज संघ प्रधानमंत्री को उस जगह सम्मानित किया जाएगा।
चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर दो। और क्वेश्चन नंबर दो आपकी स्क्रीन के ऊपर क्या बोलता है, तो देखिए साथियों, कौन सा राज्य भारतीय गाय की नस्लों की माइक्रो डायरी स्थापित करने की योजना बना रहा है? तो कौन सा राज्य बना रहा है ये योजना? तो ये राज्य बनाने वाला है यूपी, बाबा जी की नगरी यूपी, ठीक है ना, यूपी। अब देख ले ऑप्शन की बात कर लेते हैं, तो ऑप्शन के अंदर दिया हुआ है यहाँ पे छत्तीसगढ़। तो छत्तीसगढ़ के अभी हाल ही में कौन कौन सी योजना है, तो देखिए गाय की बात आई है तो गाय से संबंधित एक गोधन न्याय योजना, गोधन न्याय योजना किसने शुरू की है? तो ये की है छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ने। बात करें मध्य प्रदेश की, और मध्य प्रदेश के अंदर गायों की एक है काउ कैबिनेट। कौन सी कैबिनेट? काउ कैबिनेट कहाँ पे? मध्य प्रदेश के अंदर। बात आई आंध्र प्रदेश की, तो आंध्र प्रदेश ने अभी हाल ही में पशुओं के लिए एम्बुलेंस सेवा शुरू की है, पशुओं के लिए एम्बुलेंस सेवा शुरू की है। थोड़ी सी डिटेल्स देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार भारतीय गाय की नस्लों की माइक्रो डायरी स्थापित करने की योजना बना रही है और इस योजना का उद्देश्य दुग्ध उत्पादन को बढ़ाना और साहिवाल, थारपाकर और गिर जैसी देसी गाय की नस्लों को संरक्षित करना और आर्थिक रूप से कमजोर पशुपालकों की आय को बढ़ाना है। राज्य सरकार द्वारा नंद बाबा मिल्क मिशन के तहत जो देसी गायें हैं उनकी नस्ल को यदि आप खरीदोगे तो उसको गवर्नमेंट के द्वारा चालीस हज़ार रुपये दिए जाएंगे। नंद बाबा मिल्क मिशन का उद्देश्य डेयरी उत्पादन को बढ़ाना है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर तीन। हाल ही में किस देश के विदेश जो विदेश मंत्री हैं अब्दुल्ला शाहिद को भारत की आधिकारिक यात्रा पर आए हैं? तो अब्दुल्ला शाहिद कहाँ के विदेश मंत्री हैं? तो ये हैं मालदीव के। कहाँ के हैं? मालदीव के, जिसकी राजधानी है माले, ठीक है ना। और भारत के पूर्व पूर्व जो पूर्व भाग है उसके अंदर स्थित है मालदीव, मालदीव, ठीक है ना, सॉरी अंडमान निकोबार के पास ही है ना लक्षद्वीप, मालदीव, वो आठ डिग्री नौ डिग्री दस डिग्री चैनल के ऊपर आता है ना मालदीव, ठीक है ना। वो म्यांमार है जो आंग सांग सुकी वाला जो पूर्वोत्तर भारत के अंदर आता है, ठीक है। बात करें ऑप्शन की तो भूटान है, जो भूटान के वर्तमान में जो राजा हैं वो भारत आए थे, कौन? जिग्मे खेसर। कौन? जिग्मे खेसर, जिग्मे खेसर आए थे, ठीक है। नेपाल के यदि वर्तमान में कौन आए थे तो वे नेपाल के वो राष्ट्रपति आए ना पुष्प कमल। कौन? पुष्प कमल जी। मिस्र की बात करें तो अब्दुल जो अब्दुल फतेह अल सीसी हैं जो 26 जनवरी 2023 को गणतंत्र दिवस पर समान अतिथि के रूप में आए थे। चलते हैं नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर चार। हाल ही में शौकत जो मिर्जियोयेव किस देश के नए राष्ट्रपति बन गए हैं? तो ये आंसर हो जाएगा उज्बेकिस्तान। क्या हो जाएगा? उज्बेकिस्तान इसका सही आंसर हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। और उज्बेकिस्तान की राजधानी है समरकंद, वहाँ पे हुआ था एससीओ जो शंघाई कॉरपोरेशन है उसकी 2022 की मीटिंग कहाँ पे हुई थी? एससीओ की मीटिंग हुई थी, वर्तमान में भारत के अंदर आयोजित हो रही है। और पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के राष्ट्रपति हैं आरिफ अलवी। बांग्लादेश की बात करें तो साहुद्दीन चुप्पू। और श्रीलंका की बात कर ले तो रानी विक्रमसिंघे। कौन है? रानी ले विक्रमसिंघे। चलते हैं इसकी नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले देखो यहाँ पे उज्बेकिस्तान की मुद्रा है उज्बेकिस्तानी सोम, राजधानी ताशकंद है यहाँ पे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। हाल ही में विदेश मंत्री जो एस जयशंकर है हमारे, उन्होंने आगामी राज्यसभा चुनाव के लिए किस राज्य से नामांकन किया है? तो कहाँ से नामांकन किया है? तो वो किया है गांधीनगर से। कहाँ से किया है? गांधीनगर। इसका सही आंसर हो जाएगा। बात कर लेते हैं ऑप्शन की, तो लखनऊ, लखनऊ किसका जो राज्यसभा क्षेत्र है? तो राज, राजनाथ सिंह का। वाराणसी, वाराणसी के अंदर नरेंद्र मोदी जी और गोरखपुर के अंदर योगी आदित्यनाथ जी। देखो विदेश मंत्री जो एस जयशंकर है उन्होंने आगामी राज्यसभा चुनाव के लिए गुजरात के गांधीनगर में अपना नामांकन पत्र दाखिल किया है। भारत निर्वाचन आयोग ने गोवा, गुजरात और पश्चिम बंगाल की 10 राज्यसभा सीटों पर 24 जुलाई दो को होने वाले चुनाव के कार्यक्रम की घोषणा कर चुके हैं। इन राज्यों में 10 सदस्य जुलाई और अगस्त में रिटायर हो जाएंगे। तो आपको पता होगा राज्यसभा किस अनुच्छेद के अंदर है। तो देखो एक याद रखना है ट्रिक सरला। कौन सा ट्रिक याद रखना है? सरला। से से हो जाएगा संसद, रे से हो जाएगा राज्यसभा, ले से हो जाएगा लोकसभा। तो 79, 80 और 81 क्या हो जाएगा? ये आंसर हो जाएगा। तो राज्यसभा किसके अंदर आ रही है? 80 के अंदर, ठीक है। और आपको पता होगा ये स्थायी सदन है। क्या है? स्थायी सदन है, ये कभी भी भंग नहीं होता है। और इसके जो एक तिहाई सदस्य हैं, एक तिहाई सदस्यों को आ, हर तीन दो तीन साल जो दो साल से है ना उनका जैसे कार्यकाल कंप्लीट हो जाता है जब छः वर्ष, तब उनका क्या होता है? वापस चुनाव होता है, ठीक है ना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर छः, किस राज्य ने जो ओपन काइलिन नामक अपना पहला open source computer operating system जारी किया है? तो किसने किया है? तो ये किया है चीन ने। किसने किया है? चीन ने ये सिस्टम जारी किया है। बात कर लेते हैं इसकी डिटेल्स की। तो गोल्डमैन जो स्केच द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत अमेरिका को पछाड़ कर किस वर्ष दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है? क्वेश्चन नंबर सेवन है, ठीक है ना। तो गोल्डन स्केच द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत की अमेरिका को पछाड़ कर भारत दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था कब बन जाएगा? तो प्रथम स्थान पे कौन है? तो चीन है। दूसरे स्थान पे अमेरिका, तीसरे स्थान पे जापान, चौथे स्थान पे जो देखो इसके अंदर भारत वर्तमान में पांचवी अर्थव्यवस्था सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है जो ब्रिटेन को पछाड़ कर बनी है, ठीक है। अब बनने जा रही है कौन सी? भारत बन जाएगा। भारत कब तक बन जाएगा? तो भारत बन जाएगा है दो हज़ार पिचहत्तर तक। कब बन जाएगा? दो हज़ार पिचहत्तर तक। इसका सही आंसर हो जाएगा सी। और दो हज़ार सैंतालीस की बात करें तो भारत ने लक्ष्य रखा है सिकल सेल एनीमिया से मुक्त करने के लिए। दो हज़ार सत्तर की बात करें तो ये रखा है जीरो कार्बन उत्सर्जन का। और 2030 की बात करें तो ये रखा है मलेरिया मुक्ति दिवस, मलेरिया मुक्ति लक्ष्य का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठ है, एशियाई एथलेटिक चैंपियनशिप जो 2023 का आधिकारिक शुभंकर किसे घोषित किया गया है? तो ये किया गया है लॉर्ड हनुमान को। किसे किया गया है? लॉर्ड हनुमान। आप इस इमेज के अंदर देख सकते हो।
तो एशियाई जो एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 का आधिकारिक शुभंकर लॉर्ड हनुमान को घोषित कर दिया गया है और इसका आयोजन जो एशियाई एथलेटिक्स संघ की स्थापना पचासवीं वर्षगांठ के अवसर पर किया जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, अंतर्राष्ट्रीय मलाला दिवस कब मनाया जाता है? तो ये क्वेश्चन तो मैंने कल ही बताया था उसके अंदर, ठीक है ना, डिटेल्स के अंदर कि मलाला दिवस कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है 12 जुलाई को। कब मनाया जाता है? 12 जुलाई को। क्यों मनाया जाता है? तो ये एक पाकिस्तान की महिला थी जिन्होंने महिला शिक्षा के लिए उनकी वकालत करते हुए उनको गोली भी लग गई थी और महिलाओं की या लड़कियों की शिक्षा के लिए इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में बाहर आई निकल के, क्योंकि इन्होंने तालिबान के प्रतिबंधों के विरुद्ध ही वहाँ पे शिक्षा के लिए ये एजेंडा उठाया, इसलिए इसको नोबेल पुरस्कार दिया गया 2014 के अंदर। उसी टाइम हमारे भारत के अमर्त्य सेन को भी दिया गया। तो नोबेल पुरस्कार सबसे कम उम्र की पाने वाली 17 साल की थी, उस समय उनको नोबेल पुरस्कार मिला था। किसको? मलाला यूसुफजई को, जई को। तो उसके लिए मलाला यूसुफजई दिवस मनाया जाता है 12 जुलाई को। 2023 में दुनिया की पहली जो स्मार्ट रोबोटिंग प्रेस कॉन्फ्रेंस कहाँ पे आयोजित हुई है? तो देखिए साथियों, रोबोटिंग की, रोबोट की भी मीटिंग होने लगी है। तो ये कहाँ पे? तो ये होगी, इसका सही आंसर हो जाएगा जिनेवा स्विट्जरलैंड। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा, जिनेवा स्विट्जरलैंड इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलते हैं रिवीजन लास्ट क्लास का, जो मैंने कल की क्लास ली थी उनको वापस वन लाइनर फॉर्मेट के अंदर रिवीजन कर लेते हैं ताकि आपको दिमाग के अंदर पूरे से पूरे एकदम सही बैठ सकें। तो भारत ने किस देश के साथ स्थानीय मुद्राओं में व्यापार सौदा को निपटान निपटान शुरू किया है? तो वो है तंजानिया। भारत के किस एयरपोर्ट पर देश की पहली एलिवेटेड क्रॉस एक्सीवे सर्विस की शुरुआत की गई है? तो ये की गई है इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के ऊपर। प्रतिवर्ष विश्व जनसंख्या दिवस को मनाया जाता है तो ग्यारह जुलाई को। एच ए एल ने लड़ाकू विमानों के लिए इंजन बनाने के लिए किस अमेरिकी कंपनी के साथ हस्ताक्षर किए हैं? तो जी ई एरोस्पेस के साथ। ब्रिटिश ग्रैंड प्रिक्स 2023 का खिताब किसने अपने नाम कर दिया है? तो मैक्स वेपन। यूएन को तीन बार संबोधन करने वाली भारत की पहली सबसे कम उम्र की महिला कौन बन गई है? दीपिका देसवाल। तीसरा विश्व हिंदू सम्मेलन का आयोजन कहाँ पे किया जा रहा है? तो बैंकॉक के अंदर। किस राज्य में अंत्योदय श्रमिक सुरक्षा योजना लॉन्च की गई है? गुजरात के अंदर। वैश्विक शांति सूचकांक 2023 में किस देश ने शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो आइसलैंड ने। चलते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे के ऊपर, जिसका आंसर आप कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर दोगे। उत्तरी अंटार्कटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन जो नाटो है उसके वर्तमान में वापस फिर से महासचिव कौन बन गए हैं? तो आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर नए जोश नए जुनून के साथ। और सेशन यदि पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।